वेलो एबरीवंड आप देसी तड़का फोर्सीु में लेकर आई हूं आपके लिए चीज चिली पनी हॉट दोग本ग। ही जीज चिली पनीर हॉट बनाने के लिए, मैंने हार डोग बंस ले लिए हैं, इस तरह से, रैसंगर्म मैंने पनीर काट लिया है, दो सिमरमेय। काट लिये हैं दो प्याज मेंने काट लिये हैं तो टमाडर मेंने काट लिये हैं तीन से चार टेबल स्पून मैंने सरसो का तेल ले लिया है एक टेबल स्पून मैंने विनेगर ले लिया है एक टी स्पून मैंने ग्रीन चिली सॉस ले लिया है एक टी स्पून मैंने स्वाय सॉ लिए हैं उसमें हम हरी मिर्च डाल देंगे लैसन भी डाल देंगे इसे हम अच्छे से पका लेंगे लैसन और हरी मिर्च पक चुकी अब इसमें हम प्यास डाल देंगे कि तयाज़ भी रहा हिम पका लेंगे अच्छे से प्याज सुनेdefense ब्रीज हूच अब इसमें सिम्लामेश भी डाल देंगे इसे अवी तरीक्वे पका लेंगे इतनीच तीश भी अच्छyoub पाँच मिनट हो चुका है अब ग्रीन वेज मेरी सारी पख चुकी है अब इसमें हम पनीर भी डाल देंगे अब सोया सॉस भी डाल देंगे विनेगर भी हम मिला देंगे इसमें और ग्रीन चिली सॉस भी डाल देंगे इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे चिली पनीर को हमें पाँच मिनट अच्छे से भूणना है इससे हमारी चिली पनीर और भी टेश्टी बन जाएगी अब होट डोग की स्ट्रफिंग चिली पनीर बनके तयार हो गई है अब गैस हम बन करेंगे और इसकी स्ट्रफिंग हम होट डोग में भरेंगे होट डोग को हम इस तरह से काट लेंगे फिर इसको हम तवे पर सेकेंगे एक पैन ले लिया है उसमें हम बटर लगा देंगे अब इसमें हम होट डोग बन्स रखेंगे और इन्हें हम अच्छी तरीके से गरम करेंगे दोनों साइड से गरम कर लेंगे होट डोग मेरे गरम हो चुके बहुत अच्छी तरीके से अब इसके अंदर हम चिली पनीड की स्टफिंग भरेंगे इस तरह से हम स्टफिंग इसमें भर देंगे चीज चीली पनी होट डोग की स्टफिंग मैंने भर दी है अब इसके उपर हम मौजरोयला चीज डालेंगे जो मैंने कद्दू कस करके रखा हुआ है जीज चीली पनीड होट डोग मेरा बनके टैयार हो गया है तो कैसी लगी है अचकी मेरी रेसिपी अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलेंगे हमें एक नई रेसिपी के साथ